नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। आज हम बनाएंगे Peacock की एक बढ़िया सी Mithila आर्ट या madhubani Painting, और ये बहुत ही आसान मैंने रखा है बिल्कुल beginners के लिए। आपको इसमें ज़्यादा मटेरियल की भी ज़रूरत नहीं है, आप कोई भी फाइन लाइनर या पेन से ये बना सकते हैं। मैं जो इस यूज़ कर रही हूँ वो एक Rotoring Isograph Pen है, बट आप अगर इतना इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, चूँकि ये पेन बहुत एक्सपेंसिव होता है, तो आप किसी भी black मार्कर या पेन से इसको बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने बिल्कुल जो शेप है Peacock के बॉडी का वो पेजली की तरह रखा है, और उसके ना चारों तरफ ऐसे छोटे-छोटे सेमी सर्कुलर डिज़ाइंस डाल रही हूँ। इससे ना बहुत हाईलाइट हो जाता है इसमें, जैसे ही आप कलर भर देंगे black एकदम से हाईलाइट हो जाएगा और इस तरह से दिखेगा जब ये पूरी तरह से ना उभर कर दिखेगा आपका। उसके बाद मैं बना रही हूँ पैर, जो Peacock जो है वो एकदम से ऐसे पंख फैला कर खड़ा है, इस तरह का हम painting बना रहे हैं और इसीलिए मैं बना रही हूँ पैर, और इसके बल पे वो खड़ा है और दोनों तरफ से एकदम से विंग स्प्रेड हैं चारों तरफ से। और जो साइज़ रखा है मैंने पेपर का वो छोटा सा साइज़ है, पोस्ट कार्ड की तरह है ये बिल्कुल। ये जो है A5 size है, तो लगा लो आप 21 centimetre by fourteen and half centimetre का ये पूरा पेपर है। ये 300 GSM का थोड़ा थिक पेपर है, आप इसको थोड़े से थिन पेपर पे भी बना सकते हो, चूँकि हम ये पूरी painting पेन से ही बनाएंगे, इसमें ज़्यादा कलर नहीं भरेंगे, तो इसलिए थोड़ा सा अगर आपका लगा लो 200 GSM भी पेपर है तो भी चलेगा। इस तरह से दोनों तरफ से विंग स्प्रेड करके हमें बनाना है। एकदम से बहुत ही प्यारा ये मोटिव है, बहुत ही सुंदर लगता है बनने के बाद। और इसको जितना सजाएंगे उतना अच्छा लगेगा। दोनों तरफ जो पंख भी बनाया ना उसके ऊपर भी वो हाईलाइट वाला सेमी सर्कल वाला design डालना है, और इस तरह से नीचे ना और पंख को खूबसूरत बनाने के लिए इस तरह से हम और एक design डाल देंगे। लाइंस लाइंस करके उसको कर्व से कनेक्ट करना है, दोनों तरफ वैसे ही आपको बराबर से करना है। और डबल लाइन करना मत भूलना, Mithila आर्ट में हमेशा हम डबल लाइन करते हैं, उसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है डबल लाइन का। मैंने कई बार अपने वीडियोस में बताया है। एक तो वो कलर्स और पैटर्न को एक दूसरे से सेपरेट करता है, पर वो कल्चरली आप देखोगे तो शिवा और शक्ति का लाइन है, वो उसी को रिप्रेजेंट करता है। पूरी तरह से आपका पंख बन गया डबल लाइन के साथ, बॉडी भी बन गई जो पेजले शेप की है। उसके बाद आपको ऊपर ऊपर ना सेमी सर्कुलर ऐसे बॉर्डर से सजा सजाना है पूरा इस Peacock को। एकदम मैंने बोला ना, एकदम से सिंपल सा ये ड्राइंग है, एकदम कोई भी बिगिनर भी इसको बना सकता है, कोई भी बना सकता है। पर जब वो बन के पूरा कंप्लीट किया मैंने तो वो इतना सुंदर दिखता है कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो इस तरह से हमको चारों तरफ ये करना है आपको वापस से हाईलाइट वो जो design है। अब देखो जैसे ही हम black कलर उसमें भर देते हैं तो वो कितना अच्छा दिखता है, एकदम से वो आपका उभर कर आता है design. इस तरह से आप कई बार भी कोई और भी painting बना रहे हो तो आप हाईलाइट कर सकते हो अपने design को। नेक पे हमेशा कोई भी एनिमल हम बनाते हैं तो हमेशा एक दो या तीन बॉर्डर से ज़रूर सजाते हैं Mithila आर्ट में, ये आपको ध्यान देना है।
और इस तरह से वापस से मैं लाइन लाइन कर कर उसको कर्व से, ये टिपिकल डिज़ाइन करने की का तरीका है, ये टिपिकल चीज़ें हैं जो Mithila आर्ट में यूज़ होती हैं। फिर वापस बॉर्डर में आपको ऐसे ट्रायंगल शेप डाल दिए मैंने और उसके दूसरे साइड में ऐसे स्ट्रेट लाइन की कचनी कर दी ना। कचनी होती है जो आप लाइन लाइन फाइन लाइंस के पैटर्न बनाते हो ना, जितने भी आप पैटर्न्स बनाते हो Mithila आर्ट में उसे कचनी कहते हैं, और जब आप कलर से भरते हो तो उसे भरनी कहते हैं। तो इस तरह से अब ये जो छोटी सी पतली सी लाइन मैंने छोड़ी थी बॉर्डर की, उसमें red कलर के पेन से मैं छोटे छोटे एकदम सर्कल सटा सटा कर बना रही हूँ। बहुत प्यारा लगता है ये डिज़ाइन, और सेम मैंने सेम टू सेम नेक में भी रखा है। तो इस तरह से आपको red कलर से मैंने किया है। तो मैंने जैसे बोला ना, ये आपको ज़्यादा इसमें मटेरियल की ज़रूरत नहीं है, आप कोई भी पेन से भी बना सकते हो इसको ना ट्रायल करने के लिए। मगर अगर आप ऑथेंटिक वे में बनाना चाहते हो तो ज़रूर निब ट्राई करना। निब से बनता है Mithila आर्ट जो है ना, निब से बनाया जाता है। तो अगर आप उसको ऑथेंटिक वे में ट्राई करना चाहते हैं तो निब से बना सकते हैं और पेंट से बना सकते हैं, निब को डुबा कर पेंट में। पर चूँकि ये हमने beginners के हिसाब से मैंने सोचा तो इसीलिए मैं पेन से ही बना रही हूँ। एकदम आसान, आसानी से बन जाएगा, आप ट्रायल के लिए ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। जो आ, हमने पंख के ऊपर से ऐसे सेमी सर्कल डाला ना, उसके ऊपर ऐसे you know जैसे लोटस के पत्ते हों वैसे वाला डिज़ाइन, और उसको फिर हम कनेक्ट कर रहे हैं इस तरह से कर्व से। तो ये भी बहुत प्यारा लगता है इस तरह से अगर आप बनाएंगे ना Peacock का ये डिज़ाइन। आप लास्ट में लास्ट में देखेंगे कि कितना सुंदर ये डिज़ाइन बनकर आया है। उसके बाद उसको भी डबल लाइन करना है हमें। डबल लाइन हमेशा याद रखना, हर चीज़ में हम डबल लाइन करेंगे। और डबल लाइन से देखो वो वाइट लाइन बिल्कुल दिखती है ना, तो और भी सुंदर लगता है। यहाँ पे मैंने वापस से इसको भरने का किया है, मैंने सिर्फ तीन पेन का इस्तेमाल किया है। तो एक है मेरा red, black और orange. तो यही तीन कलर्स के पेन मैंने इस्तेमाल किए हैं पूरी painting, पूरे पोस्ट कार्ड जो ये है उसको बनाने के लिए। तो इस तरह से आप कचनी और भरनी दोनों का मिलाकर ही हमेशा हम painting बनाते हैं Mithila आर्ट में। या तो हम कचनी से पूरी तरह से भर सकते हैं, कचनी मतलब जो मैंने समझाया कि पैटर्न्स, या फिर भरनी। भरनी मतलब जैसे आप रंग भरते हो किसी चीज़ के अंदर। तो ज़्यादातर अधिकतर इस painting के अंदर मैंने कचनी का इस्तेमाल किया है, जो ये अभी आप देख सकते हैं फाइन लाइंस। इस तरह से अलग अलग तरह की कचनी होती है। या तो आप ऐसे स्ट्रेट लाइन वाली कचनी कर सकते हो, तिरछी कचनी कर सकते हो, या फिर आप दोहरी कचनी कर सकते हो जिसमें आप दोनों तरफ से चेक चेक जो हमने Peacock के सर के ऊपर बनाया है, तो वो हो गई दोहरी कचनी। तो इस तरह से कई तरह की कचनी होती है, तो वो अलग अलग हम यूज़ करके अलग अलग तरीके से भर के उसको इंटरेस्टिंग बना सकते हैं पूरी तरह से पैटर्न को। अभी पंख में आपको ऐसे डबल डबल लाइन करके ना इस तरह से डिज़ाइन करना है। पंख के एकदम शेप में ना, जिस डायरेक्शन में आपका पंख गया है उसी में ऐसे डबल लाइंस को फिराएंगे तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। बनने के बाद इस तरह से वापस जो पीछे का जो एरिया बच गया है हमारा वो सेमी सर्कल के अंदर, उसमें हम ऐसे डिज़ाइंस डालेंगे। कुछ नहीं करना है, बस लाइन से कनेक्ट करके ऊपर एक छोटा सा ड्रॉप जैसा बना देना है। वो एकदम से ऐसे Peacock के जैसे रहता है ना पंख के ऊपर, वैसे ही डिज़ाइन है। और वापर, वापस इसके अंदर कचनी, अभी मैं कर रही हूँ तिरछी कचनी, तो ये आपको देखना है। इसमें डायरेक्शन मैंने चेंज कर दिया ताकि वो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगे। तो एक तरफ से आप you know अगर आपने इस तरह का डायरेक्शन चुना है तो दूसरी तरफ से आपको दूसरा डायरेक्शन चुनना है। तो उस तरह से एकदम से वी शेप में आपका आता है और बहुत सुंदर दिखता है। आप एक डायरेक्शन में भी रखोगे तो भी ठीक लगेगा, बट इससे और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा इस तरह से अगर आप डायरेक्शन चेंज कर करके बनाएंगे तो, है ना। ये हो गया आपका फाइनली। इस तरह से आपको वापस भरना है। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ red कलर से, तो बीच में मैंने डिवाइड करके वापस से तिरछी कचनी दोनों तरफ से। ये जो पेटल वाले डिज़ाइन है ना उसमें इस तरह से red से किया है मैंने, है ना। बीच में पहले एक गाढ़ी सी लाइन दे दी और चार दोनों तरफ भी थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया, थोड़ा सा डिज़ाइन को अच्छे से गाढ़ा कर दिया, अच्छे से मोटा लाइन, थिक लाइन कर दिया। एक एक मैंने छोड़ दिया है, हम दूसरे कलर से करेंगे। इधर red से किया है ना, तो दूसरे कलर से हम वापस करेंगे। तो अब देखो ज़्यादा कलर्स का इस्तेमाल नहीं हुआ है इस painting में, सिर्फ तीन colours, black, red and orange pen. आप किसी भी पेन से बना सकते हो इसको। और इस तरह से वापस मैंने लिया है orange कलर, तो red orange red orange का कॉम्बिनेशन, चूँकि black बहुत ज़्यादा है तो उसको बैलेंस आउट करने के लिए ये दोनों कलर्स का कॉम्बिनेशन ट्राई किया है। red और orange काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे आप चाहो तो पिंक एंड orange से भी ट्राई कर कर देख सकते हो ना, पिंक orange का भी कलर कॉम्बिनेशन अच्छा लगता है black के साथ। तो black जब भी आप कलर यूज़ करो तो उसके अगेंस्ट जब भी कोई और कलर यूज़ कर रहे हो ना, तो ज़रूर आप ट्राई करना थोड़ा लाइट या ब्राइट कलर का black के साथ, तो अच्छा दिखता है। तो जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो ये बहुत प्यारा दिख रहा है। और यहाँ पे हम कर रहे हैं हाफ भरनी, तो ये ये जो होता है जब आप पूरी तरह से नहीं भरते, सिर्फ एज में भर भर के बीच में थोड़ा सा वाइट छोड़ देते हैं तो वो हो जाता है हाफ भरनी। तो ये सारे जो है ना वेज हैं आपको भरने के। यहाँ पे हम कुछ नहीं कर रहे, बस बीच में एक डॉट डालकर दो तीन सेमी सर्कल लाइन बना रहे हैं, इस तरह का पैटर्न क्रिएट कर रहे हैं पूरा नीचे के पार्ट में। और ऊपर थोड़ा हमने black से बॉर्डर्स बना लिए और यहाँ पे बस हम ये डिज़ाइन कर रहे हैं। तो आप अलग अलग बॉर्डर्स भी ट्राई करके देख सकते हो ना कि कैसा लगता है। धीरे धीरे देखो जैसे जैसे हम कचनी भरते जा रहे हैं, जैसे जैसे हम कलर्स से पैटर्न्स बनाते जा रहे हैं, वो इतना खूबसूरत दिख रहा है। और वो जो हमने शुरू में हाईलाइट रखी थी डिज़ाइन, कितना प्यारा वो दिख रहा है अभी। तो जैसे जैसे आप बनाते जाएंगे वैसे वैसे वो अच्छा दिखता जाएगा। यहाँ पे मैंने रखा है red से कचनी, red black का कॉम्बिनेशन पंख में जो है वो रखा है। तो वापस से हम कचनी ही कर रहे हैं पूरी तरह से, फाइन लाइंस एकदम बारीक, जितना बारीक आप रखेंगे उतना अच्छा आपका वर्क दिखेगा। एकदम फाइन लाइंस, तिरछी कचनी कहते हैं इसको, थोड़ा थोड़ा सा तिरछा लाइन है। तो उसी तरह से दोनों साइड आपको करना है। और हमेशा जब भी आप कलर से कचनी करें तो इस तरह से गाढ़ा कर दें आपने, जो मतलब एज पे है ना, एक और दो एकदम थिक सा लाइन फिरा दें उसी कलर से, तो वो बहुत खूबसूरत लगता है, आपकी कचनी उभर जाती है उससे। तो ये आपको ध्यान देना है। तो इस तरह से दोनों साइड पंख हो गया। अभी बाहर के जो सबसे थोड़ा और हाईलाइट करने के लिए छोटे छोटे black pearl like design पूरी तरह से और ज़्यादा सुंदर दिखने के लिए ये हम कर रहे हैं। और अब बस कुछ ही हिस्सा बचा है, वो है ऊपर का। ऊपर भी मैंने ऐसे गोल गोल ऐसे ना चेन चेन जैसा डिज़ाइन बना दिया है और उसके अंदर भी आप कचनी भर सकते हैं, उसके अंदर भी तिरछी कचनी से आप सजा सकते हैं। और यहाँ जो नीचे के जो हमने फेदर्स बनाए थे, एक एक कचनी करके एक एक खाली छोड़ा है और उसमें हमने किया है हाफ भरनी। तो इस तरह से ये ये भी एक डिज़ाइन बन गया बहुत प्यारा। और देखो आप डबल लाइंस कितना प्यारा दिख रहा है ना वहाँ पे, जैसे डबल लाइन जो सेपरेट कर रहा है एक पैटर्न को दूसरे पैटर्न से, वो बहुत ही बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो ये हो गया आपका। इस तरह से वापस से हम रेड से और orange से कचनी करेंगे, इस तरह से बहुत ही सुंदर दिखेगा। Red orange and black, बस देखो तीन कलर्स का इस्तेमाल किया एंड ये बन गई हमारी ऑलमोस्ट painting. नीचे में मैंने थोड़े पैटर्न्स भी ऐड किए हैं बाद में, और एक black जो बाहर का बॉर्डर है ना, बॉर्डर कुछ रखा नहीं है तो black से पूरी तरह से कलर भर दिया, वो भी मैंने बाद में ऐड किया था। तो वो भी आप कर सकते हैं या इस तरह से भी छोड़ सकते हैं। black आउटलाइन कर देने से वो और ज़्यादा हाईलाइट हो जाता है। और लास्ट में बताएंगे, बनाएंगे आँखें। हमेशा Mithila आर्ट में आँखें जो हैं वो लास्ट में बनती है, तो ये आपको ध्यान देना है। तो ये बन गया लगभग Peacock. तो इस तरह से दिखता है वो, जब आप पूरी तरह से भर देंगे ना डिज़ाइन बॉर्डर में black कलर, तो इस तरह से दिखेगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगले ट्यूटोरियल के साथ।